राजकुमार नाम सही नहीं बल्कि अपनी दुनिया के राजकुमार थी। उनका अंदाज सबसे जुदा रहा। एक बार जो वो कह देते वही पत्थर की लकीर हो जाता। उनके सामने बड़े बड़े फिल्म बिर्देशकों के पसीने चुड़ जाते थे। ऐसा ही एक हैरान करने वाला किस्सा है। 1968 में आई फिल्म आखे से जुड़ा। फिल्म धरमेंद्र के हिस्से में आई लेकिन फिल्म को लेकर चर्चाओं का बाजार गर्म किया राजकुमार सहाब ने। दरसल रामनन सागर अपनी इस फिल्म में राजकुमार सहाब को कास्ट क करना चाहते थे। वो उनके घर स्क्रिप्ट लेकर पहुंचे। उन्होंने राजकुमार सहाब को कहानी सुनाए। लेकिन उन्हें वो कहानी पसंद नहीं आई। तभी उन्होंने अपने डॉगी को अपने पास बुलाया और पूछा क्या तुम ये रोल करना चाहते हो। ज रामनंद सागर घुस्से से तिल्म लाते हुए वहां से निकले और फिल्म धर्मेंद्र को ओफर हुए। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। इसके बाद कभी रामनंद सागर ने राजकुमार की तरफ मुड कर नहीं देखा। तमाम ऐसी बॉल गुड अपडेट्स क के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल न्यूज इंडिया को